नमस्कार साथियों, आप सभी को मालूम होगा कि हमारे देश में एक राष्ट्रपति का पद होता है और उसका चुनाव हर पाँच साल में होता है। अभी वर्तमान की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि रामनाथ कोविंद साहब हमारे देश के राष्ट्रपति हैं और 2017 में इनका चुनाव हुआ था और ये चुनाव जीतकर आए हुए थे। अब जुलाई 2022 में इनका कार्यकाल खत्म हो रहा है और आप सभी जानते हैं कि उससे पहले राष्ट्रपति का चुनाव हो जाना चाहिए। अब देश में सोलहवें राष्ट्रपति बनने के लिए चुनाव प्रक्रिया शुरू हो गई है और आपने देखा होगा कि एनडीए, जिसमें आप देखते हैं कि बीजेपी भारतीय जनता पार्टी मुख्य दल है और उसके विपक्षी दलों को मिलाकर एनडीए बोल देता है, उनकी तरफ से द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति उम्मीदवार बनाया गया है। वहीं अगर हम लोग एनडीए या विपक्ष की तरफ से बात करें तो यशवंत सिन्हा को राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया है। और एनडीए देखिए और यूपीए की बात करें तो यूपीए में मुख्य कांग्रेसी पार्टी है दल और उसके सहयोगी जो भी दल होते हैं उन्हें मिलाकर आप लोग यूपीए कह देते हैं। लेकिन देखिए मेरा जहां तक मानना है कि जो द्रौपदी मुर्मू हैं ये राष्ट्रपति चुनाव जीत जाएंगे, ऐसी पूरी संभावना हो सकती है। ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का आप नेचर जानते हो और उसके उस उसको बहुमत के लिए बहुत छोटा सा एक तरह से मार्जिन चाहिए और और वो मुझे लगता है कि उसकी व्यवस्था कर लेगी, क्योंकि आप देखते हैं कि राज्यों में अगर कहीं दस पाँच विधायकों की कमी रहती है तो भारतीय जनता पार्टी तोड़ फोड़ के ले आती है आराम से। और फिर उसकी दूसरी बात कि आप देखिए केंद्र में उसकी सत्ता है, उसका प्रधानमंत्री है और केंद्र में जिसकी सत्ता रहती है राष्ट्रपति अधिकतर बार आप देखें कि उसी पार्टी का बनता है। और भारत में राष्ट्रपति की बात करें तो कार्यपालिका का प्रधान राष्ट्रपति भी होता है। और संविधान का आप लोग भाग पाँच देखेंगे और अनुच्छेद बावन देखेंगे तो इसमें भारत के राष्ट्रपति के पद की बात की गई है। और अनुच्छेद अगर आप लोग तिरपन देखें तो संघ की कार्यपालिका शक्ति की बात की गई है कि राष्ट्रपति में होती है। और अनुच्छेद चौवन देखेंगे तो राष्ट्रपति के निर्वाचन की बात की गई है, चुनाव की बात की गई है। अनुच्छेद पचपन में देखेंगे तो राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति की बात की गई है। और अनुच्छेद छप्पन में देखेंगे राष्ट्रपति की पदावधि की बात की गई है। और अनुच्छेद संतावन में देखेंगे तो पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता की बात की गई है। अनुच्छेद अंठावन में राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए क्या अर्हताएं होनी चाहिए उसकी बात की गई है। अनुच्छेद उनसठ में राष्ट्रपति पद के लिए क्या शर्तें होनी चाहिए उसकी बात की गई है। और अनुच्छेद साठ में राष्ट्रपति द्वारा शपथ लेने की बात की गई है। और अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग यानी कि उसे पद से हटाने की बात की गई है।
तो इन सभी आर्टिकलों को आप लोग जरूर याद रखिएगा, इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और आप लोग अगर सिविल सर्विस और स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं या और भी किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में आप लोगों को ज़रूर मालूम होना चाहिए। क्या होना चाहिए, ज़रूर आपको कुछ जानकारी इसके बारे में होनी चाहिए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। और राष्ट्रपति के चुनाव में जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि जो हमारा संसद है, जिसमें आप देखेंगे दोनों सदन, जिनमें आपका लोकसभा है और राज्यसभा, और विधानसभाओं के आप देखिए जो निर्वाचित सदस्य होते हैं ना, वो इसमें भाग लेते हैं इस चुनाव में, तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और आप सभी जो लोग जानते हैं कि हमारे देश के पहले राष्ट्रपति कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। और हमारे देश की पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी पाटिल। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि अगर द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति बन जाती हैं तो उड़ीसा राज्य से पहली राज्यपाल होंगी और दूसरी महिला राष्ट्रपति हों, माफ करिए राष्ट्रपति होंगी दूसरी, ठीक है, दूसरी राष्ट्रपति और उड़ीसा की पहली राज्य राष्ट्रपति होंगी और आ, पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति भी होंगी, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए इसकी प्रक्रिया के, चुनाव की प्रक्रिया के बारे में हम लोग कुछ जानकारी देख लेते हैं। ये हमारे सामने हमारा प्यारा भारत दिखाई दे रहा है आपको, और आप देखेंगे भारत के वर्तमान राष्ट्रपति का कार्यकाल जुलाई 2022 को खत्म हो जाएगा, लेकिन उसके साथ ही इसके उत्तराधिकारी का चुनाव करने के लिए देश में 16वें राष्ट्रपति चुनाव आयोजित किए जाएंगे। उससे पहले राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है, और ये आप सभी जानते हैं कि आप सभी लोगों के मन में ये सवाल रहता होगा, क्योंकि आपने देखा है कि विधानसभा सदस्य का आपको मालूम रहता है कि डायरेक्ट जनता के द्वारा चुना जाता है। लोकसभा सदस्य का भी मालूम रहता है कि जो 18 साल के लोग हो चुके होते हैं उनका वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होता है और वो लोग वोट करते हैं लोकसभा सदस्य के लिए, और जो राज्यसभा सदस्य होते हैं उनका चुनाव विधायकों के द्वारा होता है। तो भारतीय राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचक मंडल प्रणाली के माध्यम से किया जाता है और जिसमें राष्ट्रीय और राज्य स्तर के सांसदों द्वारा वोट डाले जाते हैं। और इसमें आप देखिए विधानसभा, राज्यसभा, लोकसभा और इनमें आप देखिए निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। चुनाव का आयोजन की अगर हम लोग बात करें तो भारतीय निर्वाचन आयोग करता है। और जो भारतीय निर्वाचन आयोग है ना, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ये आप लोगों को एक और मालूम होना चाहिए कि ये राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा, विधान परिषद और राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इनकी देखभाल चुनाव करवाना भारतीय निर्वाचन आयोग का काम है। और संविधान का अनुच्छेद 324 आप लोग पढ़ेंगे तो चुनाव आयोग की बात की गई है। और इस तरह के जो भी संगठन है उनके बारे में भी सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा, इनसे भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और मुझे लगता है कि सामान्य जानकारी के लिए भी अपने देश की राजनीतिक व्यवस्था जो बनी हुई है उसके बारे में मालूम होना चाहिए। अब आप सोचिए, निष्पक्ष अगर चुनाव आयोग ना होता तो हमारे यहाँ लोकतंत्र का कोई मतलब ही ना होता, वोट डालने का कोई मतलब ही नहीं होता। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करें तो 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है।
निर्वाचक मंडल संसद के उच्च व निम्न सदन यानी कि राज्यसभा लोकसभा के सदस्यों के सभी निर्वाचित सदस्यों और राज्य के व केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं इसमें। और एक बात आप लोग सभी जान लीजिए कि निर्वाचित आप लोगों को याद रखना है, मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं। संविधान का अनुच्छेद जैसा कि आपको बताया है कि राष्ट्रपति के चुनाव की बात करता है, अनुच्छेद 55 राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया की बात करता है कि किस प्रक्रिया से होगा। अनुच्छेद 56 राष्ट्रपति के पद के कार्यकाल की बात करता है, कितना कार्यकाल होगा इसका। और अनुच्छेद संतावन पुनर्निर्वाचन हेतु पात्रता की बात करता है। आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में ऐसा कुछ नहीं है कि दो से एक से दो बार या दो से ज़्यादा बार राष्ट्रपति नहीं बन सकता है, कोई भी बन सकता है। लेकिन आप देखते हैं कि अमेरिका चले जाइए आप लोग, दो बार राष्ट्रपति बन सकते हो, उसके बाद आपको पद छोड़ना ही होगा। अनुच्छेद अंठावन राष्ट्रपति के रूप में चुनाव हेतु योग्यता क्या होती है उसकी बात करता है। अगर हम लोग इसकी प्रक्रिया की बात करें चुनाव की, तो मतदान से पूर्व नामांक नामांकन चरण आता है। सबसे पहले आपको नामांकन करना होगा अगर आपको राष्ट्रपति बनना है। और एक बात याद रखिए, आप लोगों को भारत का नागरिक होना चाहिए, आपकी उम्र कम से कम 35 साल होनी चाहिए। अगर आप लोग ये सभी योग्यताएं हासिल किए हुए हैं तो आप लोग नामांकन के लिए बात करेंगे। और जहां उम्मीदवार चुनाव में खड़े होने का इरादा प्रस्तुत करता है और उसे और 50 प्रस्तावकों और 50 समर्थकों की हस्ताक्षरित सूची के साथ नामांकन दाखिल करता है। सीधा सा उदाहरण देख लीजिए, अगर आपको राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना है तो आप लोगों को 50 तो प्रस्तावक चाहिए होंगे और 50 आपको समर्थक चाहिए होंगे, टोटल मिलाकर आपके ये 100 चाहिए होंगे। समझ रहे हैं आप लोग? क्योंकि आप जानिए कि पहले क्या होता था कि इस तरह की अगर व्यवस्था नहीं होती तो अभी भी आप देखिए कि बहुत सारे लोग चुनाव में एक तरह से नामांकन कर देते और आप देखिए वो हार हारने के लिए चुनाव लड़ते, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता उन्हें। तो इसलिए इसमें ये रखा गया है कि कम से कम वही लोग चुनाव लड़ें जिनके पास 50 प्रस्तावक हों सांसदों में और 50 उसमें उनके मतदान क्या हों, उन्हें समर्थक भी हों। ये प्रस्तावकों समर्थक राज्य एवं राष्ट्रीय स्तर के निर्वाचक मंडल के सदस्यों में से कोई भी हो सकते हैं। और 50 प्रस्तावकों और समर्थकों की आवश्यकता से संबंधित नियम तब लागू किया गया जब चुनाव आयोग ने 1974 में देखा कि कई ऐसे उम्मीदवार जिनमें से कई जीतने की संभावना भी कम थी, द्वारा चुनाव लड़ने के लिए नामांकन दाखिल किया गया है। आप लोग देखते हैं अभी आपके यहाँ जो लोकल बॉडी के चुनाव होते हैं, आपने देखा होगा कि कई क्षेत्र से 10-10, 15-15 लोग खड़े हो जाते हैं चुनाव के लिए। उन्हें मालूम रहता है कि वो हार जाएंगे, फिर भी लड़ते रहते हैं। तो इसलिए आप देखिए इस प्रक्रिया को लाया गया कि एक तरह से जिन्हें जीतने की संभावना है वही चुनाव लड़ें। एक मतदाता एक से अधिक उम्मीदवारों के नामांकन का प्रस्ताव या समर्थन नहीं कर सकता है। यानी कि कहने का मतलब है कि जो आप देखिए इसमें मतदाता है राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालने के लिए, जिसमें राज्यसभा, लोकसभा और राज लोकसभा राज्यसभा के निर्वाचित सदस्यों की बात करें तो वो एक उम्मीदवार को ही अपना प्रस्ताव दे सकता है, एक से अधिक उम्मीदवारों को प्रस्ताव या समर्थन नहीं कर सकता है। ये भी आप लोग याद रखिएगा।
अब आप लोगों के दिमाग में यह भी सवाल आता होगा कि कि प्रत्येक वोट का मूल्य क्या होता है, इसकी गणना आखिर कैसे की जाती है। और प्रत्येक सांसद या विधायक द्वारा डाले गए वोट की गणना एक वोट के रूप में नहीं की जाती है। प्रत्येक सांसद या विधायक द्वारा डाला गया जो वोट होता है ना, तो उसे एक वोट नहीं गिना जाएगा। फिर क्या किया जाएगा? राज्यसभा लोकसभा के प्रत्येक सांसद के वोट का मूल्य 708 निश्चित किया गया है। मान लीजिए आप लोग राज्यसभा सदस्य हैं या लोकसभा सदस्य हैं, तो आप लोगों का भली एक वोट है लेकिन उसका मूल्य 708 रखा गया है, ठीक है। और विधायकों के वोट का मूल्य की बात करें तो अलग-अलग राज्यों की जनसंख्या पर निर्भर करता है। और संविधान के चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 के अनुसार वर्तमान में राज्यों की जनसंख्या वर्ष 1971 की जनगणना के आंकड़ों पर आधारित है और जिसमें बदलाव 2026 के बाद ही जनगणना के आंकड़ों आंकड़े प्रकाशित होने के बाद किया जाएगा। प्रत्येक विधानसभा के वोट का मूल्य राज्य की विधानसभाओं विधानसभाओं में विधानसभा में विधायकों की संख्या से विभाजित करके और प्राप्त भागफल को 1000 से विभाजित करके निर्धारित किया जाता है। सबसे पहले आप देखेंगे सबसे ज्यादा आपको उत्तर प्रदेश का देखने को मिलेगा। उत्तर प्रदेश में प्रत्येक विधायक के लिए सबसे अधिक वोट मूल्य 208 है और महाराष्ट्र में एक विधायक का मूल्य 175 है, जबकि अरुणाचल प्रदेश में यह केवल 8 है। तो जनसंख्या के हिसाब से निर्धारित किया गया, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। इस तरह के कई बार क्वेश्चंस भी आपसे परीक्षाओं में पूछ लेता है। अब जीत सुनिश्चित करने के लिए क्या आवश्यकता होती है कि आखिर कैसे मालूम चलेगा कि ये जीतेगा या कौन हारेगा? एक मनोनीत उम्मीदवार साधारण बहुमत के आधार पर जीत हासिल नहीं करता है, बल्कि वोटों के एक विशिष्ट कोटे को हासिल करने की प्रणाली के माध्यम से जीत सुनिश्चित होती है। आप सभी जानते हैं, आप लोग देखते हैं कि विधानसभा का चुनाव लड़ते हैं या लोकसभा का चुनाव लड़ते हैं तो आपने देखा होगा कि सबसे ज़्यादा जिसे वोट मिल जाते हैं वही चुनाव जीत जाता है। वो चाहे आप देखिए कि 100 में से 10 वोट हों, अगर सबसे ज़्यादा उसी उम्मीदवार को 10 वोट मिले तो तब भी वो जीत जाएगा। यानी कि कहने का मतलब है कि आपकी विधानसभा के 90 वोट उसके खिलाफ पड़े हुए, लेकिन जीत उसी की हुई क्योंकि आप देखिए 20 कैंडिडेट खड़े हुए थे उम्मीदवार। लेकिन राष्ट्रपति के चुनाव में ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपको 50% से ज़्यादा वोट हासिल करने होंगे। और न मतगणना के दौरान चुनाव आयोग द्वारा मतपत्रों के माध्यम से निर्वाचक मंडल द्वारा डाले गए सभी वैध मतों का योग किया जाता है और जीत के लिए उम्मीदवार को डाले गए कुल मतों का 50% प्लस एक प्राप्त करना होता है। यानी कि 100% मान लीजिए आप लोग 100 वोट मान लीजिए तो इक्यावन वोट कम से कम मिलना चाहिए, तब वो राष्ट्रपति बनेगा।
आम चुनाव के विपरीत यहाँ मतदाता एक पार्टी के उम्मीदवार के लिए वोट करते हैं और निर्वाचक मंडल के मतदाता पत्र पर उम्मीदवारों के नाम वरीयता क्रम में लिखे जाते हैं। सीधा सा कहने का मतलब यह है कि आपके सामने पाँच व्यक्ति खड़े कर दिए गए, आपसे कहा जाएगा कि आप इनमें से सही चुनिए, सबसे सही कौन है। आप लोग पहले को बता देंगे, दूसरे नंबर पर दूसरे को रख देंगे, तीसरे पर रख देंगे, तो इसी तरह को आपको क्रम देना होता है। सबसे पहले आपका मनपसंद कौन है, फिर उसके दूसरा कौन है, तीसरा कौन है, इस तरह से आप कर सकते हैं। राष्ट्रपति का चुनाव अनुपातिक, इस पॉइंट को जरूर याद रखिएगा, अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के अनुसार एकल संक्रमणीय पंथ पद्धति द्वारा होता है और गुप्त मतदान की प्रक्रिया अपनाई जाती है। एक क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है राष्ट्रपति के चुनाव में। अब चुनाव हो जाएगा तो महाभियोग की बात कर लेते हैं कि हटाए कैसे जाएगा, राष्ट्रपति हटेगा कैसे। तो आपको मालूम होना चाहिए कि अनुच्छेद इकसठ आपने पढ़ा होगा, तो राष्ट्रपति को उसके कार्यकाल की समाप्ति से पहले केवल संविधान के उल्लंघन के आधार पर हटाया जा सकता है। हालाँकि भारतीय संविधान में संविधान का उल्लंघन वाक्यांश के अर्थ को परिभाषित नहीं किया गया है कि आखिर इसकी परिभाषा नहीं दी गई कि संविधान का उल्लंघन मतलब क्या होगा, क्या होगा, समझ रहे हैं। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया संसद के किसी भी सदन में शुरू की जा सकती है। आप देखिए राज्यसभा में भी की जा सकती है, लोकसभा में भी की जा सकती है, इस प्रक्रिया को हटाने की प्रक्रिया लाई जा सकती है। राष्ट्रपति के विरुद्ध प्रस्ताव पर सदन के कम से कम दो एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर होना चाहिए अगर आपको राष्ट्रपति के विरुद्ध कोई प्रस्ताव लाना है तो। और राष्ट्रपति पर महाभियोग का प्रस्ताव मूल सदन में विशेष बहुमत यानी कि दो तिहाई से पास होना चाहिए और किया जाना चाहिए। इसके बाद प्रस्ताव को दूसरे सदन में विचार हेतु भेजा जाता है और दूसरा सदन एक निरीक्षक के रूप में कार्य करता है और राष्ट्रपति पर लगे आरोपों की जाँच के लिए एक प्रवर समिति का गठन भी करता है। और प्रक्रिया के दौरान राष्ट्रपति को अधिकृत वकील के माध्यम से अपना बचाव करने का अधिकार भी दिया जाता है कि अगर वो चाहे सफाई देना चाहे और अपने आप को बचाना चाहे तो वो बचा सकता है। वह अपना बचाव करने का विकल्प चुन सकता है या ऐसा करने के लिए भारत के किसी व्यक्ति, वकील या अटॉर्नी जनरल को नियुक्त कर सकता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और एक प्रक्रिया और आप लोग समझिए, विधानसभा के सदस्य भाग तो लेते हैं निर्वाचन में, चुनाव में, लेकिन आपने देखा होगा हटाने में इनका कोई योगदान नहीं रहता है, ये भाग नहीं लेते हैं, तो इसीलिए कई बार विवाद भी खड़ा हो जाता है। तो यही कहानी है राष्ट्रपति के चुनाव की। किसकी? राष्ट्रपति के चुनाव की। तो ये आप देखिए, आपको क्वेश्चंस दिया गया, देख सकते हैं आप लोग, कई बार आ जाता है। भारत भारत के राष्ट्रपति चुनाव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रत्येक विधानसभा के वोट का मूल्य अलग अलग राज्यों में भिन्न होता है। लोकसभा सांसदों के वोट का मूल्य राज्यसभा के सांसदों के मूल्य के से अधिक होता है। इनमें से दो उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? और आप देखेंगे केवल एक सही है, क्योंकि आप देखते हैं प्रत्येक विधानसभा के वोट का मूल्य अलग अलग राज्यों में अलग अलग होता है। उत्तर प्रदेश में कुछ और है, महाराष्ट्र में कुछ और है, अरुणाचल प्रदेश में कुछ और है, लेकिन लोकसभा और राज्यसभा के सांसदों के मूल बराबर हैं वोट का मूल। इसलिए आप देखें इसमें ए ऑप्शन आप लोग बिल्कुल सही लगाएँगे। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपने देखा होगा स्टेट पीसीएस और सिविल सर्विस में भी पूछ लेता है।
चलिए, तो आप लोग याद रखिएगा, पूछा जा सकता है, इससे क्वेश्चन आएगा तो मुझे लगता है कि आप लोग आराम से आंसर भी देने की स्थिति में पहुंच चुके हैं।